दोने कावट मोरिये वन तो अपने पड़ा था मोरिये बस जानने के श्रुत अगब्रेपट लिया था जो जानने के श्रुत है वो कौन-कौन शें तो अपने पड़ा था कतासरित साथ जो सौमदे द्वारा रचित हैं मैगस्नीज की हिंडी का पड़ी थी कोडिली की आर्थ साथ पड़ी और पतंजली का महावा से पड़ा विष्णू कुराण पड़ा इनके अलावा सौराष्ट और महा सौगोर का अभिले और रुद्रदा थे जुना गढ़ अभिले, और असोग के अभिले, इन सबीसे में का मैंती है? मौर्यवंस के पारे में जानकारी प्राफ्त होती है आप मोर्य वंस के जानकरी के साहत पर नेकार करम पढ़ाता कि 322 या 323 इसा परुशलिकर 184 इसा पूरो तक मोर्य वंस ने साहसन जाता। अब पर पढ़ाता मोर्य वंस से पहले नंद वंस था और नंद वंस का अंतिमत साहत जिसका vitल जिसका नाम का गनानांगD गनानंत की चानक्य की साहता से चंद्रुत मोरियन ने 321 लगबग हत्या कर दी और एक नवीन मंस की स्थाप्रा कर दी और नवीन मंस था मोरियन वन्स बंदू सार और इसके बाद में जो प्रमुक शाशक है जो महाने ग्रेट है है जिसका नाम है अशोव अब इंवे सबसे पहले हम पढ़ेंगे चंद्र गुप्त को इसको देखन से दिए सबसे पहले चंद्रबुत का जो कालक्रम है वो कालक्रम क्या रहता 322 या 323 बिसी से लेकर 200 इंठ्याण में बिसी तर कहा था 200 इंठ्याण में बिसी तर क्या करता है साशन करता दूस्वीची चंद्रबुत मौरी कौन था मौर्य वंसका सवस्तापक था कौन था सवस्तापक तो दूस्वीची वंसकी क्या रख सकते हैं यह क्या था सवस्तापक था किसका मौर्य वंसका इसका मौर्य वंसका सवस्तापक पुछा जाए तो कौन था चंद्रबुत मौर्य चंदरगुद्रमोर्ये समराथ के रूत में बनाने में मिक ज़्एजा था जुषी यहगतां था यह दला किसका योगता था है जनकती को रख प्रॉत मैं क्या डीकते हैं इसकав कि सब पहले श्कूस कर्टिक भातEC आल्सफे लिएक घागा अामाक्य से अमात्य का मतलत होता है मंत्री और उस समय पूदान मंत्री है वो पहले अमात्य के गरू GO Giant該ु धा दूसरी चीन किस के शाषनकार ये था एक तो चंदरम्गुत कते मौरिय के साशनकाल में और दूसरा बिंदु सार के साशनकाल में अगर पुछा जाए चंदरगुप्त किस के साशनकालों के प्रदान मंत्री था, अमाथ्य था या मंत्री था अगर नाम जाए चंदरगुप्त बिंदु सार चंदरगुप्त वे बिंदु सार वैशो तो तरक्या जाएगा चंद्रगुप्तु और मौरिय के साशनकाल में और दूसरा किसके साशनकाल में और क्या था चाना की लिख लेना तेरे लिए लिखना और क्या था यह कौन था तक्ष शीला का आचारी अब चंद्रगुप्तु मौरिय से चानकी का जो मेल है या किस तरे से इन दोनों का मेल हुआ की जिसकी कारें चंद्रगुप्त को मौजे समराड का सब्संताल बना देता हुआ तो इससे पहले मैं आपको प्रारंबिक जीवन बता देता हुआ। कि किस का चंद्रगुप्तु मौरिय का प्रारम विक्रत जीवन रटना निये क्यों समझना है सबसे पहले चीज़ तो मुद्रा राक्षस नमक के क्रंथ है जो किसने लिखा था? किसने? विशाक दथ ने और मुद्रा राक्षस पर भी एक टीका लिखी थी अर्था उसका टीका लार बहुता? घुण्डी राज क्याता? कहीं आपको घुण्डी राज में मिलेगा कहीं आपको घुण्डी राज में मिलेगा तो सबसे पहले चीज़ एक इसकी जानकारी कहां से मिलती है? किसकी? चैन्दर गुत्मोर ये की प्रारंबिक जानकारी कहां से मिलती है? अगर पूछा जाए तो ग्रंद का नाम क्या है रखना? मुद्रा राक्षस और मुद्रा राक्षस एक और राक्षस रास्ता राक्षस रास्त कौन था? जनानत का अमात्य या मंत्री इसका जो लेखिद ताफ का नाम क्या था विशांक्द और सुछ कहागए कि इसका तीका कार कौन है तो तीका कार को था धूंडी राट यह कौन था इसका टीका था इसके अलावा और कौन सा गरंत है जिन से यह जानकारी मिलती ही मिलिंद पनधू क्या नाम है कि इस ग्रंथें कोन था नागसेन को निखा नाग सेयल प्रारान से छी Cramp पिता थे उसके नाम के बारे में लेख नहीं मिलता है लेकिन एक उलेख मिलता है कि चंद्रगुप्त मौर्यका पिता थे वो मौर्यक एक जनपद था जनपद जनत है उपंधने पहले पटा था पीचि सोले माहा जनपद माहा जनपद बड़े थे उन्छे जो छोटे थे उंक्या कहला थे जनपद कहला थे तो कहा का जनपद थे मोर्ये जगे का नाम क्या था मोर्ये जनपद का प्रधान था जाती माल थे क्या मालेते घया जनपद का प्रधान होने की कारण ही मोर्ये को चासन करने यह कहला है मोर्ये कहला है और विद्वान क्या कहते इसके नाम हे लोरिया नंदनगड अबिलेख है उस अभी लेक में सबसे नीचे जो चितर बना हुआ है, वो मयूर का चितर बना हुआ है, किसका चितर बना हुआ है, मयूर का चितर बना हुआ है, उस मौर के चितर को आधार मान कर भी कहते हैं, कि ये किस वंस के माने जाते हैं, मौर ये वंस के माने जाते हैं, मयूर के पोशक क्षितर बनने में मयारि इस . इसलिए क्या एक है जिवन था वो पाठली गर्व पुत्र हो यहां? हर्तार हम पाघर आप्पाध के बाघर मुचा जा है कि इसारी का हुआ हूआ प्राराभिक माठे। पाठली पुद्र में क्योंकि पिता यो जन्मद था वो किसके अधिसता पाठली पुद्र के अधिसलिए हम क्या सकते हैं कि इनका जन्म कहा हुआ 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 होगा उसके बाद में कहते हैं कि जब इनकी माता गर्बावस्ता में थी या यह गर्ब में थे, जब इनका जर्म नहीं हुआ, यह गर्ब में थे, तभी इनके पिता की क्या हो जाती है? पिता की म्रत्यू हो जाती है, इसलिए इनकी स्तती अच्छी नहीं रहे है, इसलिए इनकी माता इनको बेच देती है, बेच देती का बतलब आसे 50 साल पहले हमारे पूर्बस कई जगे गाहे चरानी के लिए या मारण के ते मालवा जाते, पंजाब के आसपास का शेत्र, जहां आकार राजस्तान भरती इसके वाच अकाल बढ़ता, इस अकाल की मारवो जेलने के लिए वो लोग घा जाते है, माल पर गितर जाते, नौकरी पहले दे किसी के या, चाखरी करते है, काम कर देती, तो इसको इस्तती भी अच्छी नहीं हो लिए, इनको पिता की पृत्य हो ग गोपलक के रूप में कारिय था फिर यहां से इसको खरीद लिया किसी सिकारी ने खरीद लिया और सिकारी धुरा खरीद जाने के बाद ये एक बार कहीं अपने इसका ऐसा कहलता है और पिंज्रे के अंदर एक सेर को बंद कर दिया और बिना गेट खोले इसको क्या खरना है सेर को बार निकालना कैसा संभव था नहीं था लेकिन ऐसे संभव इसलिए होगा कि यह जो था सुरू से ही धनी था, किसका धनी था? विद्वता का, विद्वान था, कुशल था, निपोर था, चाटुलिय था, इसकी काफी देर पर सेर के पास खाड़ा रहा, तो इसको लगा कि सेर में कोई अल्चल नहीं है, इसका मतलब यह असनी सेर नहीं था, यह मौम का बनावा सेर था, जो अंदर बिठा दिया गया, तो इसने तिल्ली से आग लगा दी और सेर क्या हो गया, वहाँ कावाई जल गया, इस विद्वता को जब चानक के अपनी आचारी, जो चानक की आचारी थे, काके तक्सिशिला के, वो रोज भर्मन के दोरान जाते थे, और भ राज की लब्त क्या है, तो राज की लब्त क्या है, एक खेल है, जिसका सर्मन किस से था, चंदरगुप्त मौर्य शेता, तो इह देख कर, चानक की, किस से, चंदरगुप्त मौर्य से प्रभावित हुए, और इस सिकारी से, इसे खरीद लिया, खरीद लिया, प्रसुन नही कि रांद कितने टो एक हजार कितनी एक हजार केंगे का थी का साटल को अथा हो क्या है चान्धी की मुद्रा अगरा चांडी की टार्था तो इसको याद wratt चंदर्गुद रहे का तेक अब काल करूंण क्या निए राण से इसी स्थाप्ना की स्थाप्ना की कैसे की तो इस्थाप्ना कैसे थी किस की अत्या करके गनानाद किस वन्स का नंद वन्स का अंतिम साशक जिसका नाम क्या था गनानन्द क्या था गनानन्द की हत्या करके क्या कर देता है मोर्य बसकी स्थापना कर जता है यहां प्रश्मी आता है कि जब गनानंद और चंद्रगुप्त मोर्य के मद्य यूद हुआ तो उस समय किस व्यक्ति ने चंद्रगुप्त मोर्य की साहिता थी चानकिय तो था यह उसके अलावा अब पूश लिया जाए तो उसका नाम यार मंत्री या यहीं क्या लिखाएगा अमाधी क्या लिखाएगा अमाधी तो इसको या रखना सक्तार कौन था गनानंद का मंत्री या अमाधी था इसी ने इंडारेक्टली चंद्रगुप्त मोर्य की साहिता की और गनानंद को पराजित कर रिया और मैंने दो नाम और भी बता मत्वी था किसका गनालंद था तीसरा एक नाम और था कि नम ठाट राक्षष राग ये कौन था ये आमागतिय था या क्या था मत्वी था किसा गनालंद था तो गनालंद से समंधित्र चीजो को याड रखना। उसकी बाद में चानकिया ने सिकारी से 1000 कारशापड. कारशापड जब दो क्यों होता है। चान्दी की मुद्षा में क्या कर लिया उसको खरीद लिया, और खरीदने के बाद तक्षृ सिला ले गया शिक्षादी और फिर अपने अपमानित होने के कारण जो सपत लीती उस सपत को पूरा करने के लिए चंद्रगुत्व मोर्य को किस पर आकरवन करने के लिए तयार किया नंदवन्स के शाशत गनानल पर आकरवन करने के लिए तयार किया उसके वाद में चंद्रगुत्व मोर् और किसने खा कि वही जो प्रादसीन नाम है वो चंद्रगुप्त मौरीय था। अब चंद्रगुप्त नाम हम बता रहे। लेकिन खिताबों में चंद्रगुप्त बिल्कुल भी नहीं था। मैं राज किलम यहां लिगता हूँ। कौनसे खेल को देकर चानेकिया ने राज कीलम खेल से प्रभाविट होकर उसे खरीदा, कौनसा खेल, राज कीलम, मैं वापस होड़ा हूँ, चंदरगुप्त मोरिय हमने लिखा है, जबकि कहीं पर ऐसा था नहीं, तो चंदरगुप्त मोरिय किस ने बताया, उससे पहले चंद चंदरगुप्त के उप नाम, यानि चंदरगुप्त को किस-किस नामों से जाना जाता है, और उनी नामों को आधार मानते हुए, किस व्यक्ति ने का, कि ये जो नाम उप है, वो एक्षिल में था कौन चंदरगुप्त मोरिय था, तो सबसे पहला उप नाम इनका जो मिलता ह वू बिलता है सेंडरो कोटर के नहीं रण और दूसरा मिलता है अंड्रो कोटर और तीसरा जो नाम मिलता है वो मिलता है सेंड्रो कॉप्टस के नाम मिलता है सेंड्रो कॉप्टस कहीं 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 को सेंड्रो कॉप्टस भी विलेगा एंड्रो कॉप्टस भी विलेगा बाकी चुलों नाम क्या लिशा हुआ है सेंड्रो कॉप्टस एंड्रो कॉप्टस और सेंड्रो चंद्रबुक्त मोरी के लिए सेंड्रो कॉर्टस नाम का प्रियोग किस नहीं किया था तो तीन विद्वान है जिन्नों ने कहा कि चंद्रबुक्त मोरी को किस नाम से जाना जाता था सेंड्रो कॉर्टस के नाम से पहला जो विद्वान था उसका नाम था स्ट्रेबु क्या ना याया जाता था और दूसरा जो व्यक्ति था उसका नाम था एरियन के नम था एरियन डियर मेगस्तिष नित अ स襟्ट विवनिव एडियर अधुट्र को क्विटती बुटा-धी, तॉयर नाम था से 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 , और सी से , से चे अडरोपोटम है , स्टेज़कू कोठरी नुटोर्ण फीर जlogि से से !! और तीसरा ज्य इरVIS कुछन बंधन बंसक्त निन बंधन इस वु था ? इन तीनों के बारे में बहुत लार कुशेन बंचा गया और यदे तार समय बाता है नाम नहीं तंड़ें चंद्रकुत मोरियो को नाम हमने नहीं था है। तीनों को तीनों जो है वो किसने बताया। युनानी लेख वो को ने बताया। और युनानी लेख कौन उते थे फैला, इस्ट्रेवो, दूसरा मेगसमी, पिशरा एरियन, चौटर और पांच वा फिलार्कस। तो, इस्त्रेबो और मेरस नस उससे तो चेंद्रकुपन मोरी को क्या क्या खा खा ? Cendro Church Aryan and Poor daughter manger के क्या का Handro Church और Philarqas ने क्या का था Sandro Church तो फिर चेंद्रकुपन मोरी इसने का विलियम जॉन्स क्या नान था ? इसके नाम था इसने का था चंद्रुगुप्त मोरिय क Quiz테 मैं आपस बोलना हूँ, Sandrocortus, Sandrocortus, वै Sandrocortus की पहचान चंद्रगुप्त मोरिय के रूप में की थी, अगर ऐसा आ जाए, तो किस ने की थी, William Jones, क्या नाम था, William Jones, प्रसुम्ट आपस बोलना हूँ, Sandrocortus, Androcortus, और Sandrocortus, की पहचान, चंद्रगुप्त मोरिय के रूप में किस ने की, तो उसका नाम क्या रहेगा, William Jones, क्या रहेगा, William Jones, और William Jones ने कब की थी, तो वो भी याद रखना, 1713 में इस वी में, William Jones ने कहा, कि जिसको आप Sandrocortus समझ रहे हो, जिसको आप Sandrocortus समझ रहे हो, वो एक्ष्वी में था कौन, चंद्रगुप्त मोरिय था, तो 1713 के बाद, इन नामों की जगे, हमने कौन सा नाम नाम कर दिया, चंद्रगुप्त मोरिय, और आज हम इतियास के चंद्रगुप्त मोरिय को, मोरिय मंस के सस्तापन के रूप में जान रहे, इसके बाद में है, कि चंद्रगुप्त मोरिय की माता का नाम क्या था, सही जगे नहीं मिलता है, लेकिन कुछ जगे मिलता है, कि उनकी जो माता थी, उनकी माता का नाम था मुर्रा, क्या नाम था, मुर्रा, मुर्रा ये थिमें थी कौन, एक दासीगी कौन थी दासी जिससे उस व्यक्ति से प्रेम हो गया और उसकी जो नाजन संतान। थी उसका नाम था... चंदरब॥र मौरिए अथा ये धी क्ढ़ एक दासी थी कौन थी दासी और इसी दासी से इसका... जन्म हुआ ऐसा माना जाता है। तो माता का नामे जाएगा हुपुर्रा, पिता के नाम के वारवा पंजनकरी नहीं है। लेकिन ये फाइनल ही है कि वो गनानन के सासंकाल में रहा होगा। क्योंकि गनानन की हत्या करने के बाद ये अगला वथ कौन सा है था, मौरिय वन्स। उसके बाद में है कि चंद्रगुप्त मौरिय ने कौन-कौन से विजे अभियान किये और उन विजे अभियानों के दौरान चंद्रगुप्त को किस-किस नाम से जाना जाता है। ये तो है उपनाम, इसके अलावा हुँ चंद्रगुप्त को और किस नाम से जानते हैं, तो अन्य चीजों में क्या द्यान रखना है? ध्यान से खूना है, अगर प्रशन आ जाएगा, भारत का प्रतम ऐसी आसी सासक कौन था? भारत का प्रतम ऐसी आसी सासक कौन था? तो भी उ को बना जाएगा पहला तुमने क्या गाता पहला इसको क्या जना जाता है भारत का प्रतम एपी हासिक शाशन के नाम से किसे जना जाता है चांद्रगुप्त मोर्यकुप दूसरा क्या जना जाता है भारत का प्रतम मुक्तिदाथा शाशन के रूप में किसे जना जाता है चांद्रगुप मोर्यकुप क्यों का जाता है द्यांसर सुनना हमने पीछे पड़ा था कि 323-326-25 BC इश्यू में भारत में कौन आया था कुछ जगे लिकावा पॉरस ने जीता कुछ जगे लिकावा चंद्रगुप दूसरा के समेशे पता लगता है कि पॉरस वराजित हुआ और सिकंदर जीता कैसे बता चलता है कि सिकंदर ने जब भारत पर 326 और 25 में आकर्म किया था उसमें भारत के पंजाब और शिंद के आसपास के शेत्रों पर विजय प्राप कर ली और इन शेत्रों में अपने शत्रप नियुक्त किये सिकंदर ने पंजाब और शिंद के आसपास के शेत्रों को जीत कर वहाँ पर क्या नियुक्त कर दिये शत्रप नियुक्त कर दिये अर्था भारत का ये शेत्र गुलावी में जकड़ गया था अब चंदर गुप्त मोरियन ने इन शत्रपों को पराजित किया और भारत से विदेशियों को मुक्त किया अर्था इनको पराजित करके इनको यहां से भगा दिया इसलिए क्या कर जाता है भारत का ब्रतम मुक्तिदाता सासत्य नाम से जाना जाता है इसके अलावा और क्या सकता और भारत का प्रत्व अंतर राश्ट्रिय संदी किस राजा के साथ संकाल होगी तो अभी कौन से रही बता सकते हो कैसे रही सेल्युकस के साथ 305 इसी में जो यह दुआ था और उस युद्ध दो साथ चलने के बाद 303 इसा पूरू में सेल्युकस निकेडर और चंद्रगुप्त मोरिय के मद्य जो संदी होगी ती वो विश्वे की पहली अंतराश्ट्रिय संदी थी तो भारत की पहली अंतराश्ट्रि किसके सासन कालमी थी चंद्रगुप्त मोरिय के सासन कालमी और इसके एक कुछन आता है भारत का प्रत्तम अंतराश्ट्रे राजदूत आने वाला पहला व्यक्ति किसके सासन कालमी आया तो भी कौन सा रहेगा चंद्रगुप्त मोरिय यनि भारत का कोई राजदूत की अरकोशिय, जो कंदार का कंदार जिसको अरकोशिय का नाम से जाना जाता है वहाँ का सासक बन के आए और अगर प्रसन्द कूछ लिया जाए भारत का पहला अंतर राष्टिय राजदूत कौन था तो उतर किया रहेगा मैं दिने थी और अगर पूछ लिया जाये कि चंद्रगुत सौरी भारत का प्रतम अंतर्राष्टिय विवहा किसके सासनकाल में हुआ तो चंद्रगुत मौरिय के सासनकाल चंद्रगुत मौरिय से पाइल तो चंद्रगुक्त मौर्य के विजय अभ्याद चंद्रगुक्त मौर्य के विजय अभ्याद इसको समझे नाटवर्य पहलेगे जेसे ही चंद्रगुक्त मौर्य को किसने खरीदा चाड़के रहेए खरीदने की बाद क्लाली के तक्षशीला और कितने वर्शोत तक आज वर्षव तक पूर्ण रुख से इसको शिक्षा दी और शिक्षा देने के बाद अपने अभिमान अपमान में जलते हुए चण के द्वारा क्यानी के बाद चंद्रगुक मोर्य ने अपनी छोटी सी सैनित टुगडी को लेकर किस प्राक्रणु टलता है मगद प्राक्रण करने के लिए ही इसे सिक्षित करके शैनि के रूपे तया किया तो पहला विजय हम्यार नहींगा मगद पर आक्रवाद लेकिन आपको पता बेना आपको पहले पताया कि जो गणानन था वो अत्यदिक अतुल धन संपतिका धनी था धनी था धनी कोई कमी नहीं थी इसलिए उ संच्या गे लड़े पास कई अधिक तो तुप तो कई तय विपती सैना इसके पास गणानन संक अधिक थे इसलिए जब छटर पुप्त मोरे ने आकरमन किया चट्र पुप्त मोरे ने किया था आकरमन किया उस आकरमन में वो क्या राएस गाननननन के पास सैने को कि संक्या जादा होने की कारण और दूसरा उल्टा मखाय कि चंद्र को मोरी के पास सैना कम थी इसले वो क्या हो गया पराजित दूसरा और क्या क्या था? दूसरा ऐसा पल होने कारण क्या था कि इसके पास और क्या था एक क्या था भद्रशाल जेसा सेनापती था जिसके कारण भी तो पहला ये और दूसरा ये बद्रशाल जेसा अत्रिदिक निपोड योदा सेनापती होने की कारण चंद्रगुप्त मौरिये बाओ संक्षित में लिखराऊं चंद्रगुप्त मौरिये और साथ में कौन? चानक की और कहते हैं कि यह भाग कर कहां चलेगे रात्री में पंजाब तक पहुंच गे पंजाब में पहुंचे और पंजाब में किसी के किसी के घर पर रात्री सरण ली। क्या ली। रात्री सरण ली। उस रात्री सरण के दोरान एक मा अपने पुत्र से कहती है। पुत्र क्या मिड़ता है इस जहां पर सरणली वहीं पर इस गर में जो पुत्र था वो पुत्र रोटी खा रहा था लेकिन कैसे खा रहा था वो रोटी जैसे ही गरम गरम देखें ना एकदम कच्छोबियों के तरहे फूल जाती है पूलती है ना और जैसे ही कई बार कभी तोच लो क्या उसको खाने लाइक रहती है क्या नहीं रहती है क्योंकि हाद जल जाता है तो जो पुत्र था वो रोटी खा रहा था लेकिन कैसे खा रहा था रोटी को वो बीच में से तोड़ कर खा रहा था कैसे खा रहा था बीच में से तोड़ कर खाने की कोशिस कर रहा था लेकिन वो खा नहीं पा रहा था क्यों नहीं खा रहा था क्योंकि रोटी गरम थी बीच में से गरम थी अगर साइड से तोड़ता तो वो क्या हो जाती भाब बार निकल जाती और थोड़ी देर वो भी ठंडी हो जाती वो अराम से खा सकता था ये बार-बार मा देख रही थी और अंध में रोटी के खाने के इस तरीकों को खाते हुए मा कहती है माने कहा माने क्या कहा माने कहा कि जिस तरे जिस तरे कौन चंद्र गुप्त मोरिये मोरिये मगद पर किस पर मगद पर सीधा आक्रमन करने की करने की भूल कर रहा है उन्हें पता नहीं था कि यही चत्रगुत मोरिये है भूल कर रहा था उसी तरे उसी तरे तुम भी भूल कर रहे हो अर्था अब तुम रोटी को किनारे से तोड़ो और खाओ थोड़ी देर में ठंदी हो जाएगी अराम से खा लोगे ये बात सुनकर चंद्र गुप्त मोरिये के दिमाग में भी आया कि मुझे मेरे पास सेना क्या है कम है जैदा मेरे पास सेना है नहीं गनानन के पास सेना हदी के मैं अगर सीधा आकरून खरता हूं तो सीधा पराजित हो जाओगा मारा जाओगा कभी भी सबल नहीं होगा इससे अच्छा मैं क्या करूँ कि मगत के आसपास के जो छोटी छोटी सेत्र जो मगत के नियंत्रण में है पहले मैं उनको जीतूं और उसके बाद में जीतकर एक नवीन सेना का समिटर करूं बहुत सारे मित्रों को बना लूँं और मित्र बन जाएंगे सेनिकों के संक्या ज्यादा होगी तब मैं सीधा मगद पर आक्रावन करूगा और तुम पीज़ीन की लिएrock करता है और करता है पंजाभ वे शिंध पर किस पर पंजाभ वेशुक्रिया है मैं निए पहले पिछे लिखाया कि इसको किस नाम से जाना जाता है भारत का प्रतम मुद्टिदाथा के नाम से जाना जाता है यहाँ पर सिंदुनदी के आस पास जैलम नदी के आस पास के शेत्रों पर किसका अधिगा था एधिकार कर लेता है और अधिकार कर लेता है और अजिवाल करते के बादि इनी शेत्रों में इन शेत्रों में पंजाब और cohesive में क्या करता है इस सपार करता है जिन्धे क्या के यह काते नाम जाता है जिलीन करते है राज्य पाथ राज्य पाथ शत्रप शृत्रों में शत्रफ नूक्त किया और नूक्त करने के बाद स्वेम कहा चला गया वापस चला गया कहा चला गया आपको मतल्ड कहा गया था मघदूनिया में टुलका जन में हुआ क्या हो जाती है यहाँ पर शुब्रपत को राने के लिए मगत के पास का सहतर था compete शेटर था सिंद्ड्र अघां ल मैं सीधा मगत पुर आकरवननत नहीं करूं Стam सबसे पहले क्या किया चंद्र गुप्त मोर्य ने इन शत्रपों को क्या कर दिया पराजित क्या कर दिया पराजित किया कई बार पुछ आ जाता है अंतिम शत्रप कौन था डे में कस का नम था डे में कस अंतिम डे में कस ये था कौन अंतिम शत्रप था कौन था अंदिम शत्रव इसे पराधित कर दिया इसे लिए चंद्रगुथ मौरिय को किस नाम चे जाना गया भारत का प्रतम मुक्ति दाता के नाम से जाना जाता है के नाम से जाना जाता है उताम लोगने आपके रसी पूरा तो होगा नहीं को बंदें इसर भी आगे आपके आपके आपके